Hey guys, welcome back to my channel. आज इस वीडियो में हम telmikind 40 mg tablet के बारे में पूरी डिटेल में बात करेंगे। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस करें। दोस्तों telmikind 40 mg tablet को मैनकाइंड फार्मा कंपनी मैन्युफैक्चर करती है और ये 10 गोली का स्ट्रिप होता है और इसका M R P thirty four rupees है। और बात करें इसके अंदर मौजूद कंपोजिशन के बारे में तो इसके अंदर telmisartan 40 mg पाया जाता है। दोस्तों बात करते हैं इसके यूजेस के बारे में, मतलब इसे किस लिए यूज किया जाता है। दोस्तों इस टैबलेट को कॉमनली जिनका blood pressure हाई रहता है तो उसे कंट्रोल कर कर नॉर्मल करने में यूज किया जाता है और ये टैबलेट हार्ट अटैक और स्ट्रोक से बचने के लिए भी यूज किया जाता है। दोस्तों बात करिए कैसे काम करता है तो दोस्तों इसको लेने से हमारे ब्लड वेसल्स रिलैक्स होते हैं, जिससे ब्लड हमारी बॉडी में ईजिली से फ्लो करता है, जिससे blood pressure हाई या लो होने के चांसेस कम हो जाते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में, मतलब इसको लेने से हमें क्या क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। दोस्तों telmikind 40 mg tablet के बहुत रेयर साइड इफेक्ट होते हैं, मतलब बहुत कम लोगों को होते हैं, इसलिए इसके साइड इफेक्ट की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। नॉर्मली इसके चार साइड इफेक्ट्स होते हैं। Number one, upper respiratory tract infection, number two, sinus infection, number three, back pain, number four, diarrhoea. दोस्तों इसको खाने से आपको दूसरे साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं, लेकिन उनके चांसेस बहुत कम है या इनमें से एक या दो भी हो सकते हैं। अगर आपको telmikind 40 mg tablet खाने के बाद कोई भी साइड इफेक्ट नजर आ रहा तो इसको लेना बंद करें और अपने डॉक्टर जाकर कंसल्ट करें। दोस्तों अब बात करते हैं इसको कैसे लेना चाहिए, मतलब इसको कैसे खाना चाहिए। दोस्तों सबसे पहले आप इसको सेल्फ नहीं लेना चाहिए। अगर आपके डॉक्टर आपको ये प्रिस्क्राइब करते हैं तो तभी इसको लेना चाहिए। अगर इसको आप सेल्फ लेते हैं तो मान लो आपकी बीपी नॉर्मल है या कम है लेते हैं और अगर आपका blood pressure और कम हो जाता है तो आपको हार्ट अटैक या स्ट्रोक होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इस वजह से कोई भी टैबलेट को कभी भी सेल्फ नहीं लेना चाहिए। दोस्तों बात करें इसको खाना खाने से पहले लेना चाहिए, खाना खाने के बाद, तो दोस्तों आप इसको खाना खाने से पहले भी ले सकते हैं और खाना खाने के बाद भी ले सकते हैं, लेकिन इसको आप रोजाना फिक्स टाइम पर ही लेना चाहिए। दोस्तों अब बात करते हैं इसको कब नहीं लेना चाहिए, मतलब कब नहीं खाना चाहिए। अल्कोहल को पीने के बाद या पीने से पहले इसको नहीं लेना चाहिए और प्रेगनेंसी में अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर कर ही इसको लेना चाहिए, नहीं तो आपकी बेबी को इससे खतरा हो सकता है। और ब्रेस्ट फीडिंग में इसे ले सकते हैं, लेकिन अपने डॉक्टर से एडवाइस लेकर, और इसको लेकर ड्राइव नहीं करना चाहिए। इसको लेने के बाद थोड़ी सुस्ती आती है। तो दोस्तों ये थी telmikind 40 mg tablet के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन। आप इसको ए टू जेड इन्फॉर्मेशन तो नहीं बोल सकते, लेकिन आपको जितना जानना था इसके बारे में इसमें भी पूरा है। और दोस्तों Comment कर कर बताना आपको और किस टैबलेट के बारे में जानना है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.